परिवार ये है परिवार फिर मैं उसी बात को कहूँगा माताओं बंदुओं राम चरित मानस में से लिया योध्या खांड संजीवनी बूटी है यहां हो सकता है कई देवरानी जेठानी बैठी हो कोई दो बहने बैठी हो हो सकता है ध्यान दीजेगा दो बहने अपने बच्चों को इधर उधर नहीं करती और दोनों को अपने ये नहीं समझती कि मैं नहीं हूँ तो वो तो है हमसे बढ़कर है वो माता कौशल्या राम जी को जितना अपना बेटा मान रही है न केकई माता को भी उतना ही अधिकार दे रही है माता होने का केकई भी तुम्हारी उतनी ही माता है राम जितनी हम माता है जन्म दिया तो क्या हो गया मात रुभाव में कोई कमी थोड़ी है जो के वल पितु आयसु ताता तो बजनी जाओ जानी पड़ी माता लेकिन जो पितु मातु कहे उपन जाना यदि पिता और माता दोनों ने कहा है न राम तो तो सौव युद्या के समान जंगल है चले जाओ चले जाओ राम बड़ भागी बन अवध भागी जोर घुबंस तिलक तुम त्यागी अभागे हैं हम लोग तो हो सकता है राम बन का जादा भागे हो जंगल के भाग में तुम हो राम हम लोगों के भाग में ना हो सकता है बन भागी बन अवध भागी जोरग बन सुतिलक तुम त्यागी राम जी सुन रहे है बाताओं बंधो द्यान दीजेगा राम जी सुन रहे है तब तक माता कौशलया कहती है राम एक बात और थुन से कहनी थी जाने से पहले बोलिए माता माता कौशलया कहती है राम जो सुत कहाँ संग मोही ले हूँ अगर मैं कह दू कि राम मैं भी चलूँगी मुझे भी ले चलो तो तुम रेखर दे हो इसंदे हुथ तो तुम ये सोचोगे कि अरे माता क्या सचुच मेरे साथ चलना चाहती और फिर तुम मुझे मना करोगे कि नहीं माता आप में चलो आप कष्ट कर जाओगी और हो सकता है कि तब मैं रुख जाओँ मैं ऐसा जूटा प्रेम आप से नहीं करना चाहती देखिए कितनी सच्चाई है संबंधों में कह रही है बेटा यदि मैं तुम्हारे साथ चलने को तयार होने लग जाओ और जानती हूँ कि मैं जा नहीं पाओँगी तुम मना करोगे मैं रुख जाओँगी तो ऐसा जूटा नाटक करने कि मुझे कोई आप श्यक्ता नहीं यह विचार नहीं करऊ हट जूट सने हो पढ़ाई क्यों नहीं क्यों नहीं गई देखिए इससे एक बास समझ में आती है समझ में यह आती है कि एक इस्त्री के लिए यदि हमसे पूछा भी था और दिल्ली में स्वामी जी के आश्रम पे ही एक पंडी जी ने एक बार प्रश्निक गिया था उनने कहा था कि एक बात बताईए एक इस्त्री के लिए पती ज़्यादा महत्पून होता है कि उसका पुत्र ज़्यादा महत्पून होता है कौन तो मैंने यही उधारन दिया था कि देखिए हमारे रामचरित मानस से तो यही समझ में आता है कि पती ज्यादा महत्पून होता है एक संत ने कहा भी है कि दासी दासी करके एक संत हुए वो लिख रहे हैं कि दासी दुखकारन प्रगट जद्यपिको सलनाथ पैरानिन सुत को तजयो तजयो नपती को साथ पती सदैव इस तरी के लिए ज़्यादा महत्पून होता है अगर चुनाओ करने की बात आजाए तो वैसे तो दोनों के यह कहना कोई अच्छी बात नहीं है लेकिन एक दम ही चुनाओ की बात आजाए तो पती देव अमित दानी भरता बैदेही अधम सुनारी जो सेव न थे ही यही कह रहे हैं माताओं बंग्दूओं मैं तुम्हारे साथ जा नहीं पाओंगे इसका यह मतलब नहीं है राम कि मेरे प्रेम में तुम्हारे लिए कोई कमी है तुम यहां से चले जाओ तो ऐसा मत समझना कि माता ने मुझे साथ नहीं दिया यहीं रह गई राम मैं तुम्हारी प्रतिक्षा करूंगे भूल मत जान आना जरूर तुम्हारी एमान तुम्हारी पतिक्षा करती रहेगे माताओं बंद्यों माता कौशल्या और प्रभुशिराम चर्चा करी रहे थे तब तक क्या हुआ जानते हैं तब तक माता जानकी को पता पड़ गया और जैसे ही माता जानकी को पता पड़ाना माता जानकी दोड़ी दोड़ी और दोड़ के जाकर के माता कौशल्या के चरणों पे दंडवत हो गई कुछ बोल नहीं रही केवल जाकर के और लेट गई अब माता कौशल्या देख रही है और देखते ही समझ गई कि अब जानकी जी को भी जाने केक्षा हो गई, जानकी जी को भी जाना चाहती है जानकी जी, लेकिन जाने कैसे दे, उचित बात नहीं है, तो क्या कहती है जानते, देखा आरे, लेटी हुई है, राम जी से कहती है, राम एक बास सुनो, ये जो लेटी है जानकी जी, इनकी तुम यह बनबास मिला होगा राम तुम तो जंगल जंगल घूमे भी हो विश्वामित्री जी महाराज के साथ यह जान की जी ऐसी वैसी नहीं है यह पिता जनक भूपालो मनी ससुरभान कुलभान और पति रभी कुल के रव विपिन विधुगुन रूप निधान पति आप है इनके चक्रवर्ती समराठ दश्रजी महाराज ससुर हैं जनक जी इनके पिता दी हैं और मैं सास हूँ एक बात समझेगा बड़ी बाहरी बात बहुत मैं व्यावारिक बात करूंगा आज जान माताओं बंदुओं भगवान न करें किसी कहां विवाह हो और कोई कन्या आए विवाह करके और जब विवाह करके कोई बहु आ जाती है न तो बहु आने के बाद मान लीजिए खुदा न खास्ता चौथे दिन चौथे दिन पांच में दिन खुदा न खास्ता जो पतिदेव है यानि जो दूले राजा है जो बहु के आपके बेटे हैं जो आपके नहीं माने जिसके घर में आयो खुदा न खास्ता उनका एक्सिडेंट हो जाए एक्दम से पहरवें टूर जाए या मान लीजिए कोई कहती हैं कि जब से इस करम जली ने पैर रखा है इस घर में यह कहां से भागी लिखवा के आई है हम लोग का इतना अच्छा घर परिवाह चल रहा था और सब अच्छा आ रहा था यह जब से नास्पीटी आई है सारा घर बरबाद करके रख दिया बरबाद हो गए हम इसको चोट लगे हमारे बेठे मोग इसके भाग best सब कुछ इसके भाग से हो रहा है इसके दुराग से हो रहा है कहां से अपना भाग लिखा क्या है यही तो कहते है न अब्भी प्रस्यात लोग नो माता कउसल लिया नहीं कह सकती थी कि कह रही है मैं पुनि पूत्र बधू प्रिय पाई, रूप रासि गुन सील सुहाई, कलप बेली बिधी, बहु कलप बेली जिमी, बहु बिधी लाली, सीची सनेह सलील प्रति पाली, अरे फूलत भलत भयाव बिधी बामा इसा क्यों हुए राम, मुझको समझ नहीं आ रहा है, जानकी का इसमें कोई गलती नहीं है, और एक बास सुनो Rाम राम, मैं जानकी का इतना खयाल रखती हूँ न तुम यदि ये सोच रहे हो न तो जानकी जी, अगर जानकी के मन में भी आ रहा है कि उन्हें बनबास जाना है तो जानकी चाहे अपने माई के रहती हो या चाहे ससुराल में रहती हो जानते हो वो पलंग से निकलती है ना जानकी जी तो सीधे गोध में आते हैं जमीन पर प्रत्वी पर तो जानकी ने कभी पैर ही नहीं रखे जानकी इतनी सुकमारी है राम कैसे जंगल चली जाएंगी कभी कभी गई नहीं है और मैं उनको इतना प्रेम करती हो ना जीवन मूरी जिमी जोगवत रहो और दीप भाती नहीं टारन कहो क्या उपमा दी अब आज कल के लोग तो समझी नहीं पाएंगे इस उपमा को यहां बैठे होंगे जो येशी और LED वाले लोग तो समझी नहीं पाएंगे कि क्या उपमा है जो पुरानी लोग है समझ जाएंगे माताओं बंधों पहले क्या होता था घर में एक दिया लगाया जाता था गाओं में अब वो दिया चाहे वो चीनी मिठी के बरतन में या ऐसा भी सिस्टम था कि वो बोतल नहीं होती थी बोतल के उपर से धकन तोड़ देते थे काट के उसमें से धिया निकाल देते थे जूते की लेस समझा रहा हूं मैं आपको उस समय मुझा जी मैं ऐसा नहीं होता होगा लेकिन और बता रहा हूं तो क्या होता था कि वो जब दिया जलता रहता था धीरे धीरे जलने के वो थोड़ा से कम होता जाता था जलते यलते तो कहते थे जाके थोड़ा सा उठाओ दिया थोड़ा सा उठाओ उससे सरल काम और वो कोई बहुत बड़ा काम नहीं हो लेकिन माता कोशल्या कह रही है राम मैंने जानकी जी को कभी ये भी करने को नहीं कहा रात में क्यों दिया थोड़ा सा नीचे जा रहा है जानकी जी उसको थोड़ा सा उठा दो इतनी सुकुमारी है हमारी जानकी आप क्या चाह रहे है ये बताओ और राम एक बात और सुन्लो देखे कितनी सुन्दर बात माता को शल्या कह रहे है कह रहे है अगर इनको जाने का मन कर रहा है जानकी जी की तरफ देखे कह रहे हैं कह राम जी जी रही है एक बास सदय व्याद रखेगा मर्यादा देखिए एक शास की और यहाँ जो सास बैठी हो वो इस मर्यादा का पालंग कम से कम करना प्रारंब कर दे जब विवा होके आजाए बहू देखिए उस समय जब इतनी मर्यादा थी आप एक बात आईए आप चाहती है कि बहू हमारी इज़त करे हमारे घर में एकता रहे हमारा वड़ा संबान रहे तो या तो भगवान की ऐसी क्रपा हो जाए आप एतनी तपस्या हो कि जानकी माता जैसी बहू आजाए तो बहुत अच्छा है लेकिन यदि नहीं आ रही है तो कुछ तो एज़स्ट करना पड़ेगा तो क्या एज़स्ट करना पड़ेगा देखिए माता गौश अल्या से पती पत्नी के बीच में इंटर्फेर करना अगर पती कुछ कह रहा है पत्नी को चाह रही है तो प्रयास करिए कि आप लोग बीज में इंटर्फेर ना करें उसी में आपका सम्मान भी है और प्रेम भी है दोनों है माता कौशल्या आप लोग पाठ पढ़ लीजिएगा माता कौशल्या इतनी सारी बात कर रही है लेकिन एक बात भी वो जानकी जी से नहीं कह रही है वो कह रही है राम जी से समझाते हो कि राम राम ये जानकी अगर जाने को चाह रही है तो एक बात सुनो राम बनफिद कोल किरात की सोरी रची बिरंजी विशे सुख भोरी बन जाने के लिए कोल किरात की सोरी पहले से वहां प्रम्मा जी ने बना रखे कहने का ये अर्थ है कि जिसको एसी में रहने की आदत पड़ गई हो आप उसे कैशे ये सोचेंगे कि वो गर्मी में जा करके और पेड़ के नीचे लेट जाएगा लेकिन जो गाउवाले हैं हमारे जो ग्रामी रांचल के लोग हैं वो तो पेड़ के नीचे आम के पेड़ के नीचे हैं कितनी आनन्द से पिता देते हैं अरे भाई, लाइट की वेस्ता अभी भी कहा 100% हो चुकी है, हो पाई है, गाउ में, उनको थोड़ी मालूम है कि एसी क्या होता है, एसी की थंड़क क्या होती है, या कार क्या होती है, वो साइकल से आनन्द लेते हैं, अबारे बैठें, शिवनारायन मिश्णा जी दिखें, सत और हयार रूपय कमाते हैं, लेकिन साइकल नहीं चूट रही हैं उनसे, मैं कहता हूं, भाई, तोड़ा था स्टेटर बना लीजी अपना, आप साइकल, अब इसी लब देख नहीं राओंबन की तो आप मूँ चुबा लिए, तो कहने का यह अर्थ है, क्योंकि आदत पढ़ तो वही माता कॉषयल्या कह रहे हैं कि बन के लिए ब्रह्माजी ने अलग से कोल की रात की सोरी बना रखी है, उसके लिए जान की जी को अलग, राजकुमारी जैसे बना यह है, बनहित कोल की रात की सोरीत रची बिरंची विशय सुख भोरी अरे पाहन क्रमी जिन्जि मी कठिन सुभाव। तिनही कलेश नकानन काहू। आशे कीड़े होते हैं पथर के कीड़े तो उनका तो वही जीवन है उनको कोई कठनाई थोड़ी होती है पथरों के बीश में चलने पर लेकिन हम लोग जाते हैं आप लोग जिनको अभ्यास ना हो वो चले जाएगा वैष्णो माता वैष्णो देवी की परिक्रमा करने चार दोजब करेंगे लेकिन कई अशे हैं जो रोज आते आते हैं उनको कोई जो होड़े वाले लेकर चलते हैं उनको फोड़ी कोई दीर्द होता अज्वाद अभ्यास अउनको उसी प्रेकार कह रहे हैं कि कायता अपसतिय कानन जोगु जिनता पहेतु पजासब भोगु यांटो परमषद्य महाम मनलेस्यु वृग विलास का किया हुए जो किसी ने कहा ठोड़ी है यह तो प्रभू की प्रेणना है प्रभू की क्रपा है और स्वामी जी का संकल्प है संत महात्मा हिमालय की गुफाओं में रह रहे जा करके किसीन कहा थोड़ी है तो तपस्या के लिए जिन्होंने भोग को तजा है या तो वो तो कहा राम ऐसा है ना तो जानकी जी कीड़ा है किड़े की तरह ना जानकी जी को ब्रह्मा जी ने कोल किरात किशोरी के परिवार में कहीं ऐसा फिट किया था वो तो सुकमारी बनके आई थी और ना ही जानकी जी का कोई तपश्या करने का कोई तपश्या उनको करनी है तपश्या का कोई अभी कोई आप जब जिनको भगवान नहीं मिल गए उनको क्या तबस्टा करनी जी कोई आशी बात नहीं है उनको थी अपन बसे ही तात के ही भाती वो तो चित्र लिखित कपी देखी डेराती कहां से जाके रहेंगी अरे जानकी जी को तो फोटो में बंदर दिख जाता है न राम तो फोटो का बंदर देखकर वो सास बैठी हो वो इस बात पर ध्यान दे आपको तो खैर सब ध्यान है ये आपके लिए नहीं कह रहा हूँ मैं लेकिन और भी वैसे तो मैं जान रहा हूं कि जितनी यहां सास बैठी है वो अपनी बहुओं को सास लेने देती है जो सास है वो अपनी बहुओं को सास लेने दे रही है उनकी सास दबा के नहीं पैठी है तो इसलिए तो ससंग में हो लेकिन जो एक आधा बीच में कहीं बैठा हो राहु की तरह है वैसे तो ससंग में कभी राहु आही नहीं सकता है तो सब मैं विनोद मैं कह रहा हूं बाता हूं बंद्वा लेकिन ध्यान दीजेगा सबसे मुख बात जो माता कौशल्या कह रही है आखरी में अस बिचारी जस आयस होई मैं सिख देऊ जान की सोई खुद नहीं दे रही है अभी तक पती पतनी के बीच में इंटर्फेर नहीं किया कह रही है राम तुम जैसा कहोगे वो जान की से कहा जाए या राम तुम कह दो तुम्हारे मुख से अच्छा लगगा कह दो राम तुम ही कह दो अवाताओं बंदों धरम संकत प्रहुशी राम के ओपर क्या बिचित अद्रम संकत आपलेंगे घरतते अंठाव अच्छा एस सर्फ ए इसा कहा ध्रम संकत अगए यह कौन सा देखिए यह संस्कार भी लूप्द होते जा रहे है समाज से कितना परिवार का क्या संसकार बता रहे है प्रभुशिराम के आचन देखे माताओं बंधुओं हमारे हाँ संसकार था कि बहुत अपने पती से या बेटा अपनी पत्नी से माता पिता के सामने बाचित नहीं करता था जादा हसी मजग नहीं करता था ये संसकार थे हमारे हां के माने पती पत्नी अपने माता पिता के सामने नहीं बहुत खुल के बाचित करते थे अब राम जी कह रहे हैं कि भाई माता कह रही है कि जानकीजी से कहो, समझाओ और मैं कैसे समझा जू ये तो मर्यादा भीन है, माता के सामने मैं अपनी पत्नी से कैसे बात करलू, कैसे करलू, लेकिन आपात काले मर्यादा नासती, ये भी है, आपात काल में मर्यादा नहीं होती, ये ही बात हो रही है, अरे माताओं बंधों संसकार तो एक और भी था, एक पती देव का नाम भी नहीं ले थी, थी थी थोड़ा सा बाद में याद आया मुझे, अब तो क्योंकि अब तो लेने लग गया है, अब तो चलने लग गया है, अब कोई यही बात नहीं, लेकिन पहने हमारे हाँ, आरे यही हुआ था, जब माता जान की पहुंची न, गाउं म गूमते हुई, तो सारी ग्राम बधूटियों ने कहा, यह कौन है, यह आपके साथ चल रहा है, यह कौन है, यह कौन है जरा इनका पड़्चे तो दीजे, अब माता जान की कैसे बता है कौन है, कैसे नाम बता दे, अरे वही शंसकार है, पती देव का नाम नहीं लिया जाता और ग्राम बधूटियां पूछ रही है, यह सीस जटाओर बाहू बिशाल, बिलोचन लाल तिरी छी सिभाओं है, और तून सरासन बान धरे, तुलसी बन मारग में सुठी सों है, साथ पूछती पार ही पार सुभाए, चितए तुम दोहम रोमन मोहे, और पूछती ग्राम बधूसिय सो, कहों सावरे से सखीडावरे को है, यह सावरे कौन है जरा बताना तो, यह कोटी मनो जल जावो निहारे, अरे सुमुखी कहाओं को आही तुम्हारे, तो सुनी सने हो मैं मन जुल बानी, सकुची सिय मन महु मुसकानी, ती नहीं बिलो की बिलो कती धरनी, माता जमीन की तरह देखने लगे, अगर क्या करूं, कैसे इनको बता दूं, कौन है मेरे, कैसे नाम ले दूं, तो देख रहे हैं, लेकिन नहीं बताएंगी तो यह भी मर्यादा की खिलाबात है, तो तिना ही बिलो की बिलो कती धरनी, दुहु सकोच बरनती बर बरनी, सकुची सप्रेम बालों ब्रिग नैनी, और भूली मधूर बचानपिक बयानी, क्या बोली जानती, माता ने सोचा कि यह पूछना है, यह सावरे सलोने कौन है, कहो सावरे से सकी रावरे को हैं, तो माता को लगा कि यह दो दो हैं, दूसरे के बारे में पूछा नहीं, तो ऐसा करूँ, यदि दूसरे के बारे में बता दूँगी, तो आटोमेटिक समझ मे जाएगा कि पहले वाले कौन है कि यह सहज शुभाय शुभगतन गोरे और नाम लखन लगु देवर मोरे यह मेरे देवर जी है यह जो गोरे से फूच्वने के लिए रहे गोरे से मेरे देवर तो आप समझ जाओ भाईया जब एक देवार है तो साथ में भाईया जी होंगे लेकिन इतना ही वो समझ जाती तो विचारी ग्राम बदूटिया क्यों होती पढ़ी लिकी शहर की नहीं होती बिल्गुल जैसे भाईयों को टेड़ा कर देती है ना माता है वसे भाईयों को टेड़ा करके इशारा किया कि ये कौन है जानते है ये खंजन मंजू तिरी छे नैननी और निजपती कहे उतिनहीं सिय सैननी उनको सैननी माने इशारे से बताया कि मेरे पती है नाम ने लिया माता जानकी ने ये संसकार है हमारे सनातन धर्म का माताओं बंदूओं ये था हमारे संसकार सनातन धर्म का अभी भी कई जगे देख एक लिए द्था कें जीने के मतब माटन चाहिरा हुआ पात काल में समूझे मनisl माहीं कि राज कुमारे शिखावन सुनहोग आुग भाति जनी जिय कचुकुन हो आयसु मोरी सासु सेवकाई और सब विधिभामी निभवन भलाई एहिते अधिक धरम नहीं तूजा साधर सास सशुरपद पूजा अरे सुनो जान कीजी मेरी आग्या है और मेरी ही आग्या नहीं है मैं कोई अधर्म की आग्या नहीं दे रहा हूँ आपको इससे बड़ा धर्म कोई नहीं है इस संसार में सास सशुर की पूजा करने से बड़ा कोई धर्म नहीं है माताओं बंधों इस धर्म का पालन तो आज भी हो रहा है इस धर्म के पालन में कहीं कोई गणवर नहीं आई है बढ़ थोड़ा सा फिर बदल इतना हो गया है कि ससुरारी पियारी लगी जबते तो रिपुरूपो कट कुटुम्भो भए तबते माने सास ससुर की पूजा तो हो रही है लेकिन बहु जितना सास ससुर की पूजा नहीं कर रही उससे ज़्यादा दामाजी करने में लगे है अपने सास ससुर की पूजा भाई दामाजी भी करिये कौन वना कर रहा है दामाज जी अपने सास ससूरी जितनी पूजा कर नहीं करो अरे लेकिन बहुए भी तो करें अपनी सास ससूर की पूजा के उल्टा है चलेगा फिर पुल गंगा चलियो घये भगवान शिराम करें एहिते अधिक धरम नहीं तूजा और साधर सास ससूर पद पूजा जब जब मातू करही सुधी मोरी होई सनेह बिकल मती भोरी तब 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 तुम कही कथा पुरानी और सुन्दरी समुझाव हुम्र दुबानी जब माता मुझे याद करेंगी तो जानकी कोई तो होना चाहिए यहाँ पर उनको समझाने के लिए राजा जी हमारे पिता जी तो लगे रहते हैं राजपाट में विवस्था में माता के ख्याल कौन रखेगा बताओ जानकी इसलिए माताओं बंदू मैंने एक दो तीन चार दिन पहले कहाए भी था कि बहुए बहुए के लिए तपस्या करनी चाहिए आपको दुख में वही बहुए साथ में बैठेंगी और कौन बैठेगा कहरें जानकी रुख जाओ आप मत जाओ गूरुशृति सम्मत धरम फल पाईयों पी नहीं कलेश और हठी बस सब संकत सहे गालों नहुश नरेश देखो बड़े बड़े लोगों ने चाहे वो गालों मुनी हो चाहे नहुश नरेश हो सबने बड़ा संकत सहा है जानकी रुख जाओ मत जाओ तो माता जानकी निकारे मैं रुख जाओ प्रभू आप जा रहे हैं आप जा रहे हैं मैं कैसे रुख जाओ मैं आपकी प्रतिक्षान नहीं कर पाऊंगी प्रभू भगवान राम कहते हैं चिंता मत जानकी मैं गया और आया तो भगवान सिराम से माता जानकी कहती है प्रभू ये बेगी फिरव चौदा वर्ष का बनवास है आप करें बेगी फिरव राम जी कहते हैं जानकी दिवस जात नहीं ला गहीं पारा इस अरधाली को तो अपने जीवन में उतार लेना चाहिए आप सबको माताओं बंद्धों जान दीजिए भाई आप लोगों ने कथा सुनी होगी कि एक बार अगबर से भीरबल अगबर ने भीरबल से पूछा कि ऐसा कोई वाकिय बताओ जिसको प्रसनता में सुने तो प्रसनता कम हो जाए और जिसको दुख में सुने तो दुख कम हो जाए तो उनने भी यह कहा कि यह भी न रहेगा अंगरीजी में भी यह कहावत है इवन इट विल भी पास यह भी चला जाएगा कुछ नहीं बचेगा यहाँ पर एक दिन इस संसार में कुछ भी नहीं रहना है कहने कार्थ जब आपके उपर बहुत संकट आए न तब भी धहर रखके यही समझ जाएगा कि दिन बीते देने लगती यह दिन भी चले जाएंगे और अगर बड़ा प्रसनता की बात आए तो अब तब ही सोच लीजेगा कि यह दिन भी नहीं रहेंगे माताओं बंद्वों ध्यान दीजेगा यही चर्चा उधाओं से गोपियों के साथ भी हुई है स्रीमत भागवत महपुरान की चर्चा है जब गोपियों के पास उधाओं गए और उधाओं ने कहा कि गोपियों अरे गोपियों तुम भागवान को याद करके कब तक रोगी कब तक इतनी दुखी रहोगी यह बताओ न अरे ऐसा कैसा प्रेम जो इतना दुख दे तो गोपियों ने कहा कि उधाओ आप क्या कहना चाहते हैं उधाओ ने कहा मैं यह कहना चाहता हूँ कि देखी आप उन निर्गुन निराकार परमात्मा को अपने हिर्दय में धारन कर लिजे तो उससे यह होगा कि आप दुख ही नहीं रहेंगे अगर आप उस सगुन सवकार गौल बाले के बारे में सोचेंगे उनका नहीया के बारे में सोचेंगे तो आपको याद आएगा कि वो बचन देके चले गए थे वापस नहीं आए दुख होगा कवाएंगे प्रतिशा करेंगे और यही आप अगर निर्गुन निराकार परमात्मा के बारे में सोचेंगे तो वो तो कहीं गए नहीं थे, वो तो घडड़बासी है